नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, Shree Vashishth चैनल के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। आप हमारी बहुत सी वीडियो देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं और उसके अनुसार चलने का प्रयास भी करते हैं। अब इसी क्रम में आज जो हम एक वीडियो लेके आए हैं, बड़ी विचित्र वीडियो है कि महिलाएं अपने मन के अंदर बात छुपा क्यों नहीं पाती। उनको अगर कोई गुप्त से गुप्त रहस्य बता दिया जाए तो वो जो है जगत के अंदर उजागर हो जाता है, वो छिपा नहीं पाती हैं। किसी न किसी अपनी प्रिय सखी को वो ज़रूर बताती हैं, वो किसी और को बताती है, वो किसी और को बताती है और बताते बताते सारे संसार में वो बात फैल जाती है। तो इस विषय के अंदर एक दृष्टांत हम आपको सुनाते हैं। महाभारत काल था, युद्ध समाप्ति की तरफ था। एक शव युद्ध के मैदान में पड़ा हुआ था और उसके पास जाकर के कुंती बिलख बिलख करके रो रही थी। तो अपनी मां कुंती को रोते हुए देख करके राजा युधिष्ठिर और अर्जुन दोनों उनके पास में गए और जाकर के कहने लगे कि हे माँ, आप इस शव के ऊपर जो कि हमारा शत्रु है, और शत्रु नहीं परम शत्रु है, उसके शव के ऊपर आप जो हैं आकर के बैठी हैं और बैठ करके यहाँ पर बिलख बिलख करके रो रही हैं, आखिर इसका कारण क्या है? तब माँ कुंती ने कहा कि बेटे, मुझे थोड़ी देर रो लेने दो, मेरा जी हल्का हो जाएगा। ने कहा आखिर ये आपका है कौन जिसके कारण से आप बिलख बिलख करके रो रहे हैं? तो कुंती ने कहा कि पुत्रो, अगर मैंने इसका रहस्य उजागर कर दिया तो तुम्हारे पैरों के नीचे की जमीन खिसक जाएगी। मैं कहा ऐसा क्या है, ये तो जन्म से हमारा शत्रु रहा है, दुर्योधन का मित्र रहा है। उसका नाम था कर्ण। सज्जनों, पूरी वीडियो को सुनना देखना। तब जो है कुंती ने कहा कि बेटा, इसका नाम कर्ण जरूर है, इसको लोग सूत पुत्र कहते थे, इसको राधेय कहते थे, लेकिन ना तो ये राधेय है और ना ही ये सूत पुत्र है। मैंने कहा मां फिर ये है कौन? तब वहां पर कुंती ने कहा कि ये कौन्तेय है।
कि कौनते कुंती का पुत्र है, ये कैसे हो सकता है? ने कहा तुम्हारा जन्म बाद में हुआ था, ये तुम्हारा बड़ा भाई है। मेरे विवाह से पूर्व ही सूर्य की कृपा से इसका जन्म हुआ था और मैंने लोक लाज के कारण इसको नदी में प्रवाहित कर दिया था। इसके कवच और कुंडल इसके शरीर पर मौजूद थे और यहाँ पर हस्तिनापुर की सभा के अंदर मैंने जब उसके शरीर पर कवच और कुंडल देखे तब मैं पहचान गई कि ये मेरा पुत्र है। लेकिन मैं कह नहीं सकती थी, मैं बता नहीं सकती थी। हर जगह उसका अपमान होता था, सूत पुत्र, सूत पुत्र, सूत पुत्र, तो वो मेरे से सहन नहीं होता था। लेकिन आज तो मैं बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाई, क्योंकि तुमने किसी और को नहीं मारा है, तुमने अपने ही ज्येष्ठ भ्राता को मारा है। इतनी बात सुनते ही अर्जुन के हाथ से गांडीव गिर गया, युधिष्ठिर के हाथ से भाला गिर गया। मां, तुमने ये बात हमें पहले क्यों नहीं बताई? अगर तू जो है ये बात हमें पहले बताती तो हम युद्ध ही नहीं करते, और युद्ध अगर करते भी तो हमारी शक्ति दोगुनी हो जाती। दुर्योधन तो क्या, ऐसे सौ दुर्योधन भी होते हमारे सामने तो वो भी युद्ध में नहीं टिक सकते थे। और तुमने ये बात छुपाई और आज तक छुपाए रखा। कुंती ने कहा, बेटा मैं विवश थी, लोक लाज के कारण से मैंने ये सब बात छुपाई। तो वहां पर राजा दुर्योधन, राजा युधिष्ठिर ने वहां पर श्राप दिया कि मैं ये स्त्री जाति को श्राप देता हूं कि आज के बाद ये कोई भी बात अपने मन के अंदर नहीं छुपा पाएंगी। जो भी बात होगी ये किसी न किसी को कहेंगी जरूर। तब से ये श्राप विवश होकर के महिलाएं, स्त्रियां अपने मन के अंदर बात नहीं छुपाती। ये महाभारत का जो है दृष्टांत है, ये मैंने आपको दिया, इसको आपने सुना और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइव इसको जो है आप शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें। ये मेरा अनुरोध है। बाकी जानकारियों के लिए इन्हीं नंबरों पर संपर्क करके आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।